हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे न्यूक्लियर एनर्जी के अंदर बहुत ही बढ़िया तरीके से जो कंपनी वर्क कर रही है पिछले काफ़ी सालों से। एंड दोस्तों, कंपनी के पास solar energy, green hydrogen and बहुत से अलग अलग जो पंप्स होते हैं वेरियस सेक्टर में यूज़, उसको ये कंपनी बनाती है। और मैं बात कर रहा हूँ KSB कंपनी के बारे में। इसके आज रिजल्ट भी आए हैं और दोस्तों कंपनी के अंदर जो एक बड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है कि खास कर कर इसके प्रॉफिट में, तो वो भी यहाँ पर हम रिजल्ट के थ्रू डिस्कस करेंगे। एंड जो न्यूक्लियर एनर्जी के मिनिस्टर है इंडिया के, उन्होंने भी बहुत सी चीज़ें आज लेटेस्ट अपडेट में सामने रखी है, उसको भी इस वीडियो में मैं कवर करूंगा। तो पूरे डिटेल्स थोड़ा देखना, वीडियो चाहे लंबा भी हो दोस्तों तो आप ज़रूर यहाँ पर स्पीड बढ़ाकर देखिए, बट अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर पूरे डिटेल्स करना। किसी के पास शेयर से कोई खरीदना चाहता है तो ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना चाहिए। सभी के माइंड में आएगा कि सर न्यूक्लियर एनर्जी पर आप फोकस क्यों कर रहे हैं। दोस्तों आप सभी जानते हैं इंडिया के अंदर गवर्नमेंट ने रेलवे सेक्टर पर फोकस रखा, वो बढ़ गया। आपने देखा डिफेंस सेक्टर पर रखा, डिफेंस सेक्टर बढ़ा, पैसा बना कि नहीं बना आप खुद देख लीजिए। अभी यहाँ पर न्यूक्लियर एनर्जी पर फोकस हो रहा है तो आपका भी यहाँ पर फोकस उस सेक्टर पर होना चाहिए। देखिए लार्ज डिसीजन अपने अपने होते हैं निवेशक के, बट प्रॉपर तरीके से मार्केट को समझकर आगे बढ़ना चाहिए। दोस्तों पहले मैं जो KBS जो कंपनी है इसके कंसोलिडेटेड जो रिजल्ट है उसको पहले बताता हूँ। सभी फिगर्स इन मिलियन में है और पहले हम कंपनी का टोटल इनकम देखेंगे। पिछले साल कंपनी ने जो जून 2023 में इनकम कमाया था 5994 मिलियन का, जो बढ़कर दोस्तों जून 2024 में 6555 हो चुका है। काफ़ी आपको आउटस्टैंडिंग लेवल की ग्रोथ देखने को मिलेगी। एंड इनकम के अगर हम क्वार्टरली बेसिस पर भी देखेंगे, मार्च 2024 में जो कंपनी ने इनकम कमाया था 5547, जो दोस्तों बढ़कर हमें 6555 होते हुए नजर आया जून 2024 में। यानी एक अच्छी खासी ग्रोथ आपको यहाँ पर नजर आएगी, चाहे ईयरली बेसिस पर हो या क्वार्टरली। कंपनी का इनकम दोस्तों यहाँ पर KSB लिमिटेड का बढ़ गया है। तो आगे बढ़ते हैं और कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं कि profit for the period company ने कैसा यहाँ पर शो किया। तो प्रॉफिट के मामले में भी दोस्तों आप देख सकते हैं पिछले साल 628 मिलियन का नेट प्रॉफिट था, जो बढ़कर 681 हो गया। यानी कि ग्रोथ यहाँ पर कंपनी ने अच्छी खासी दिखाई, बट सबसे आउटस्टैंडिंग ग्रोथ आपने यहाँ पर क्वार्टरली देखने को यहाँ पर कंपनी में मिलेगी। खास कर कर 446 मिलियन से कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़कर 681 आपको दिखाई देगा। एंड दोस्तों आपको रिजल्ट कुछ भी समझ में नहीं आते हो तो आप सीधा अर्निंग पर शेयर को जाकर देखना, उससे आपको रिजल्ट का पूरा जो यहाँ पर निचोड़ है वो मिल जाएगा। तो पिछले साल जो अर्निंग पर शेयर था 3.61 जो बढ़कर 3.91 हुआ, यानी कि थोड़ा सा इंप्रूवमेंट ईयरली बेसिस पर, बट क्वार्टरली देखिए 2.56 से बढ़कर 3.91, यानी कि बहुत बढ़िया इंप्रूवमेंट कहां पर क्वार्टरली बेसिस पर। ईयरली बेसिस पर थोड़ा सा यहां पर कम ग्रोथ है बट ग्रोथ है। तो आगे बढ़ते हैं और कंपनी के स्टैंडअलोन रिजल्ट को भी देखते हैं। अभी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, आप खुद भी फिगर्स देखकर कंपनी को समझ सकते हैं जो भी नंबर्स मैं आपके आगे रख रहा हूं। ये स्टैंडअलोन बेसिस के इनकम के नंबर है और यहाँ पर भी आपको सेम टू सेम देखने को मिलेगा कि कंपनी के यहाँ पर दोस्तों ईयरली बेसिस के इनकम में ग्रोथ है एंड क्वार्टरली बेसिस के इनकम में भी आपको ग्रोथ ही नजर आएगी। कंपेयर आप कर सकते हो फिगर्स को यहाँ पर देखकर। तो आगे बढ़ते हैं और डायरेक्टली आपको यहाँ पर मैं कंपनी का नेट प्रॉफिट बता देता हूँ किस तरीके से रहा। तो यहाँ पर पिछले जो साल के कंपनी के नेट प्रॉफिट है स्टैंडर्ड बेसिस पर वो 637 थे इन मिलियन में दोस्तों, बढ़कर 686 हो गए हैं। वो भी यहाँ पर ग्रोथ में ही देखने को मिल रहे हैं जैसे कंसोलिडेट के थे। और देखिए क्वार्टरली बेसिस पर जो 431 था कंपनी का नेट दोस्तों प्रॉफिट वो बढ़कर 686 हो गया। तो इस तरीके से केबीएस जो लिमिटेड कंपनी है इसके रिजल्ट रहे दोस्तों। एंड जो कंपनी ने कोई बड़ा अनाउंसमेंट ऐसा नहीं किया जो यहाँ पर डिविडेंड से रिलेटेड या बोनस वगैरह स्प्लिट वगैरह, जो स्प्लिट तो अभी हो ही गया है कंपनी के अंदर, हमने सभी ने देखा, बट अभी यहाँ पर सभी चीज़ें यहाँ पर कोई ज़्यादा अनाउंसमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नहीं है। अब दोस्तों न्यूज़ से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप जैसे कि आज के डिटेल्स ये देख सकते हो, थोड़ा मैं आपको टाइम और डेट बताता हूँ, जैसे आपको ये पूरे अच्छे से न्यूज़ को समझने में काफ़ी इजी होगा। 1 अगस्त 2024 और ये अभी के लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों, खास कर कर आज के ही हम ऐसा कह सकते हैं। India's nuclear power set for major expansion with 21 new reactor. तो आप यहाँ पर समझ सकते हो कि ये कितनी बड़ी बात है और इसका भी इम्पैक्ट कितना शानदार तरीके से रहेगा। और ये जितेंद्र जो सिंह है उन्होंने बताया है लोकसभा के अंदर। अभी बहुत से यहाँ पर आपको पता है कि बजट से रिलेटेड डिस्कस हो रहे हैं पॉइंट्स, तो अलग-अलग मिनिस्टर्स अपनी डिटेल सामने रख रहे हैं। तो इस न्यूज़ को भी पढ़ सकते हैं। In significant development for India, India's nuclear energy sector, union minister of state for atomic energy Jitendra Singh said That the country is currently constructing nine nuclear reactor. यहाँ पर उन्होंने बताया कि कंस्ट्रक्ट यहाँ पर और जो नए करने वाले उसके बारे में भी वो बता रहे हैं। एडिशनली क्या बता रहे हैं, वो बिल्ड करने वाले कितने, ट्वेल्व रिएक्टर्स। तो ये सभी चीज़ें इस जो न्यूज़ में है, मैं जो आपको थोड़ा शॉर्टकट बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि लगभग इस सेक्टर पर कितना फोकस है गवर्नमेंट का, वो आप यहाँ से समझ सकते हैं। अभी बाकी की चीज़ें तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से आप समझ रहे हो। और थोड़े आपको मैं न्यूज़ वगैरह भी कंपनी से रिलेटेड बताता हूँ। यहाँ पर आप दोस्तों ksb लिमिटेड का जो शेयर देखेंगे तो 964 पर ट्रेड कर रहा है। कोई खास इंप्रूवमेंट इसमें देखने को नहीं मिली, बट कंपनी ओवरऑल जो काफ़ी समय से एक ट्रेंड में चल रहा है स्टॉक। आप यहाँ पर अगर बॉक्स बनाकर देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि ये स्टॉक काफ़ी समय से इस लेवल के अंदर ही देखने को मिल रहा है और वो लेवल भी आप देख सकते हैं, हज़ार का जो लेवल है वहाँ से लेकर ये स्टॉक इसका जो सपोर्ट लेवल है दोस्तों आठ सौ सत्तर रुपये के करीब। तो इसके ऊपर अगर जब तक है तब तक बहुत अच्छी बात है, करेक्शन हुआ तो आपको और मौके मिल सकते हैं। देखिए जो भी निवेशक है वो प्रॉपर तरीके से स्टडी कर कर आगे बढ़े, क्योंकि कंपनियों में ग्रोथ आने के लिए वक्त लगता है। अगर आप वक्त दे सकते हो तो ही निवेश करें, क्योंकि इस कंपनी ने पैसा देखिए कैसा बना कर दिया और वो आप सभी जानते हैं जो लॉन्ग टर्म के निवेशक है उनके बहुत अच्छे पैसे इस कंपनी ने बनाकर दिए हैं और इसके अंदर उतना दमखम पहले से ही नज़र आता है। तो आई होप दोस्तों ksb लिमिटेड को आप स्टडी कीजिए। Thank you so much.